हेलो दोस्तों, तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से बीएसएफ में हमारे ग्रुप और बी, ग्रुप बी और सी के लिए टोटल हमारे 144 पदों पर वैकेंसी आ चुकी है। तो इस वीडियो में हम इसी वैकेंसी के बारे में सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो कौन-कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आई हुई है, इनके लिए क्या-क्या Eligibility है और कब तक भरा जाएगा, सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए इसके डिटेल के बारे में, पहले वैकेंसी के डिटेल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए हमारा जो पोस्ट है, पहला जो हमारा पोस्ट है इंस्पेक्टर Librarian, जो हमारा Librarian इंस्पेक्टर Librarian के पोस्ट है, जिसमें टोटल हमारा 2 सीट खाली है। जो जनरल में 2 सीट है, बाकी किसी भी कैटेगरी में 2 सीट नहीं है। तो देखो ओबीसी में 0 है, ईडब्ल्यूएस में 0 है, एससी में 0 है, एसटी में 0 है, सिर्फ हमारा जनरल में 2 सीट खाली है। जो इसके लिए Eligibility होना है वो आपका bachelor degree in library, library science और लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस होना चाहिए, किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से होना चाहिए और विथ 2 ईयर एक्सपीरियंस, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो 2 ईयर का एक्सपीरियंस भी आपके पास होना चाहिए और किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से आपके पास ये बैचलर डिग्री लाइब्रेरी साइंस का होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ये आपके लिए Eligibility है। अगर एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आपका मैक्सिमम 30 वर्ष रखा गया है। और वहीं मेल के लिए अगर हाइट की बात करें तो एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट है उसका, और चेस्ट होना चाहिए 81 से 86 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए। फीमेल का हाइट की वहीं बात करें तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर फीमेल का हाइट होना चाहिए। और देखिए, और जो जिनके ज़्यादा जानकारी आपको चाहिए तो इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको एक बार पढ़ लीजिएगा, तभी जाकर आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल देंगे, आप वहाँ से जाकर पढ़ सकते हैं डाउनलोड करके। वहीं अगर आप देखिए अगला जो हमारा पोस्ट है सब इंस्पेक्टर स्टाफ नर्स, अगर इसके लिए देखें तो जिसमें टोटल हमारा 14 सीट खाली है, जिसमें जनरल में 4 सीट खाली है, ओबीसी में 4 सीट खाली है, ईडब्ल्यूएस में 3 सीट खाली है, एससी में 2 सीट खाली है और एसटी में 1 सीट खाली है। अगर इसका Eligibility की बात करें तो देखिए क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, intermediate exam with degree diploma in general nursing आपका जो पास आपके देखिए एग्जाम एक तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए और आपके पास नर्सिंग का डिग्री डिप्लोमा या डिग्री कोई भी हो आपके पास होना चाहिए नर्सिंग में, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। Registration in state nursing council में आपका जो रजिस्ट्रेशन है होना चाहिए स्टेट नर्सिंग में। वहीं आपका इसके एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट 30 वर्ष दिया गया है। वहीं मेल में अगर इसका हाइट की बात करते हैं तो एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट दिया गया है और चेस्ट हमारा वहीं एक सौ छियासी सेंटीमीटर रहेगा, 81 से 86 सेंटीमीटर। फीमेल की हाइट की बात करें तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर दिया गया है और बाकी जानकारी के लिए नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। देखिए अगर हम अगला पोस्ट देखते हैं तो हमारा अगला पोस्ट है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर।
हमारा assistant sub inspector lab technician का हमारे पास अगला पोस्ट है, जिसमें टोटल हमारा अड़तीस तीस सीट खाली है, जिसमें जनरल में बारह सीट खाली है, ओबीसी में बारह सीट खाली है, ईडब्ल्यूएस में चार सीट खाली है, एससी में छः सीट खाली है और एसटी में चार सीट खाली है। अगर इसके Eligibility की बात करते हैं तो इसका Eligibility है क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, इंटरमीडिएट विथ साइंस स्ट्रीम, जो आपका क्लास ट्वेल्थ है वो साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए और डिप्लोमा होना चाहिए आपका मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में, जो भी आपका मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी है उसमें आपका डिप्लोमा के सर्टिफिकेट होना चाहिए। वहीं अगर एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट जो मैक्सिमम है तीस वर्ष दिया गया है और मेल का जो हाइट है एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और चेस्ट का साइज है इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं फीमेल में वहीं सेम हाइट है, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट है। वहीं अगर हम अगला पोस्ट का देखें तो हमारा दिया गया असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर फिजियोथेरेपिस्ट, ये जो हमारा पोस्ट है इसका जो है टोटल हमारा सैंतालीस गो पोस्ट है, जिसमें उन्नीस को जनरल के लिए, ओबीसी में बारह गो है, ईडब्ल्यूएस में पाँच गो है, एससी में सात सीट खाली है और एसटी में सात सीट खाली है। अगर इसका Eligibility देखें तो देखिए यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, विथ साइंस स्ट्रीम होना चाहिए आपके पास, और डिग्री डिग्री या डिप्लोमा आपको फिजियोथेरेपिस्ट और छः महीना का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको क्लास ट्वेल्व के साथ आपके पास डिप्लोमा या किसी डिग्री होना चाहिए फिजियोथेरेपिस्ट में, या छः महीना का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, और इस डिग्री के साथ आपका छः महीना छः सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। जो आपका एज लिमिट इसमें है तीस वर्ष है। वहीं आपका हाई हाइट है, सेम हाइट है मेल के लिए एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और चेस्ट का हमारा साइज है इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर, फीमेल का सेम हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। अगर अगला पोस्ट देखते हैं तो देखिए अगला पोस्ट में सब इंस्पेक्टर व्हीकल मैकेनिक का दिया गया है, जिसमें टोटल आपका तीन सीट खाली है, दो सीट जनरल में और एक सीट ओबीसी में। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर इसका हम देखें Eligibility देखते हैं तो देखिए इसका Eligibility तीन ईयर डिग्री या डिप्लोमा है इन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग। तो इस बात के डिग्री भी हो सकते हैं और डिप्लोमा भी हो सकते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में। अगर इसका एज लिमिट बात करें तो देखिए एज लिमिट आपका तीस वर्ष है मैक्सिमम। वहीं अगर मेल का हाइट बात करें तो सेम है एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और चेस्ट आपका है इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। जो फीमेल का हाइट है सेम है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं अगर हम देखिए नेक्स्ट पोस्ट के बात करते हैं तो देखिए इसमें कांस्टेबल टेक्निकल, जिसमें आपका जिसमें जिसमें आपका carpenter, O T R P, S K T, fitter, auto electron, फिर हमारा vehicle mechanics, B S T. total इसमें हमारा चौंतीस सीट खाली है, जिसमें तेरह सीट जनरल के लिए, ओबीसी के लिए आठ सीट, ईडब्ल्यूएस के लिए एक भी सीट नहीं है, एससी के लिए छः सीट है और एसटी के लिए सात सीट है। टोटल हमारा चौंतीस सीट खाली है। इसमें अगर देखते हैं तो Eligibility क्या है तो देखिए हमारा Eligibility आपका टेंथ पास होना चाहिए with ITI certificate related trade, जो भी आप ट्रेड में इसको अप्लाई कीजिएगा उस उसके उस ट्रेड के रिलेटेड आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए एंड और तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, रिलेटेड ट्रेड जो भी मान लीजिए आप फिटर में ट्रेड, आप फिटर से ट्रेड किए हैं, आईटीआई किए हैं, तो उसमें आपका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
और उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। वहीं जो एज देखें तो एज आपका मैक्सिमम तीस है और जो हाइट है वहीं सेम होना चाहिए, एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है और जो आपका चेस्ट का साइज है इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर है। फीमेल का हाइट वहीं एक सौ संतावन सेंटीमीटर दिया गया है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी ये सब सेम है। यहाँ पर जो है आपका जो एजुकेशन लेवल आपका चेंज हो जा रहा है, यहाँ पर आपका आईटीआई वगैरह मांग रहा है। देखिए हमारा अगला पोस्ट जो है हेड कांस्टेबल का पोस्ट है वेटरनरी के लिए। तो इसमें देखिए आपका टोटल चार सीट खाली है, इसमें जनरल में दो सीट है, ओबीसी में एक सीट है, बाकी ईडब्ल्यूएस में एक सीट है, टोटल हमारा चार सीट है। अगर इसका Eligibility देखा जाए तो देखिए आपका जो है क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए with one year veterinary stock assistant council and one year experience आपके साथ पास होना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ये आपका Eligibility है। वहीं अगर एज लिमिट देखते हैं तो एज लिमिट आपका तीस वर्ष है मैक्सिमम। वहीं मेल अगर हाइट देखते हैं तो मेल का हाइट वहीं सेम है एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और चेस्ट आपका इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। फीमेल का हाइट वहीं सेम है एक सौ संतावन सेंटीमीटर होना चाहिए। जो हमारा अगला पोस्ट है, अगला पोस्ट हमारा कांस्टेबल कैनल मैन का है, जिसमें आपका दो सीट खाली है, जो हमारा जनरल में है, दो सीट सिर्फ जनरल में है, बाकी सब में, बाकी सब कैटेगरी में जीरो है। इसके लिए अगर Eligibility देखते हैं तो देखिए क्लास टेंथ एग्जाम पास होना चाहिए with two year experience in related post, जो भी आप पोस्ट पे हैं आपका दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं अगर इसके एज लिमिट की बात करते हैं तो तीस साल का एज लिमिट दिया गया है। वहीं इसके हाइट पर देखते हैं तो एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मेल के लिए है और चेस्ट आपका इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए, जो सेम है ऊपर वाले पोस्ट से। और हमारा जो फीमेल हाइट है वहीं एक सौ संतावन सेंटीमीटर, जो ये से भी सेम है। तो देखिए हम सारी पोस्ट के बारे में इस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो देखिए इस वैकेंसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। देखिए दिया गया है फर्स्ट पॉइंट में, तो जो इस वैकेंसी का जो फॉर्म है वो उन्नीस पाँच दो हज़ार चौबीस से लेकर सत्रह छः दो हज़ार चौबीस के बीच में ही भरा जाएगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। सेकेंड पॉइंट बोल रहा है candidate read the notification before applying the requirement application form. तो बोल रहा है जब भी आप एप्लीकेशन फॉर्म भरने जाइए उससे पहले इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है एक बार पढ़ लीजिएगा। तो इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, आप वहां से जाकर डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। देखिए हमारा अगला पॉइंट बोल रहा है स्कैन डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड। आपका कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर होगा स्कैन, वो इसमें दिया गया है। देखिए आपके पहले आपका फोटो होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, प्रोफेशनल सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो भी आप डिप्लोमा डिग्री आपके पास है वो होना चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए और डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। डोमिसाइल मतलब आवास सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आपके पास ये ये मेन सर्टिफिकेट है जिसमें आपको ज़रूरत पड़ेगा एप्लीकेशन भरते समय, फॉर्म भरते समय।
हमारा अगला पॉइंट बोल रहा है kindly check and collect all the documents, eligibility, ID proof, address detail and basic detail, सारी चीज़ें आपके पास होना चाहिए। जब फॉर्म भरने जाइए तो सारी Eligibility वगैरह चेक कर लीजिए जाने से पहले, तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या नहीं होना चाहिए, आपका Eligibility क्या होना चाहिए, सारी चीज़ें पहले आप देख लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म भरने चाहिए। देखिए हमारा अगला पॉइंट दिया गया है kindly ready scan document related to requirement form, photo, signature, ID proof, ID proof जो भी आपके पास है उसको स्कैन करके आप रेडी कर लीजिए, मतलब उसका एक सॉफ्ट कॉपी बना लीजिएगा। देखिए हमारा अगला पॉइंट बोल रहा है before submit the application form must check the preview and all column carefully. तो जब भी आप फॉर्म सबमिट कीजिएगा, फॉर्म भरने के बाद सबमिट कीजिएगा तो उससे पहले एक बार पूरे फॉर्म को देख लीजिएगा, सही सही से मिला लीजिएगा ताकि करेक्शन करने का नौबत ना आए। इसीलिए आप सही सही एक बार देख लीजिएगा, सारी डिटेल सही सही मिला लीजिएगा ताकि बाद में कोई आगे चल के दिक्कत वगैरह नहीं हो। देखिए अगला पॉइंट दिया गया है if candidate required to paying the application fee must submit, if you have not the required application fee your form is not completed. तो देखिए जब आप फॉर्म फिलअप कीजिएगा उसके बाद जब आप सबमिट पर क्लिक कीजिएगा, देखिए उसके पास एप्लीकेशन फ़ी का जो है पोर्टल खुलेगा। अगर आप एप्लीकेशन फ़ी का पोर्टल खुल रहा है तो मतलब आपका जो है एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है, मतलब सबमिट हो गया। अगर आपका एप्लीकेशन देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं फ़ी, अब जो रिक्वायर्ड एप्लीकेशन फ़ी आपका नहीं आ रहा है तो your form is not completed. तो इसका मतलब है जब आपके पास एप्लीकेशन फ़ीस का जो पोर्टल नहीं आ रहा है तो आप समझ जाइए तो आपका जो एप्लीकेशन कंप्लीट नहीं है, उसको अच्छे तरीके से भर लीजिए, कंप्लीट कर लीजिए, तभी आप उसको एप्लीकेशन फ़ीस भर सकते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। देखिए हमारा अगला पॉइंट दे रहा है take a print out of final submitted form. तो जब मान लीजिए जब भी आप सबमिट कर दीजिए उसके बाद एप्लीकेशन फीस भर दिए, उसके बाद एक रिसिप्ट निकलता है जो आपको प्रिंट आउट रिसिप्ट निकलता है, तो उसको प्रिंट आउट को अपने पास रख लेना है। उस पर एप्लीकेशन आईडी होता है जो बहुत काम आता है एडमिट कार्ड निकालने के लिए या रिजल्ट वगैरह देखने के लिए, तो उसको ही वो प्रिंट आउट जो रिसिप्ट निकलता है उसी पर रहता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, वो प्रिंट आउट अपने पास रख लीजिएगा। Thank you very much.